जब भी हम email list बनाते हैं, उसके अंदर हम एक category को जुरूर add करेगे, सबसे पहली category है new net, new net का मतलब यह हुआ, कि यह बंदा अभी भी मेरी list के अंदर आया है, और यह जो data है, यह मैंने कहीं ना कहीं से लिया है, मैंने अपने दोस्से लिया है, मैंने कहीं से data भी purchase किया है, कही बास mail आया, तो यह जो चीज थी, इस चीज को मैं कहते है, acquired, अगर सामने वाले ने अपनी consent से हमको दिया है, तो भाई, उसको हम acquired की category में दा लेगे, अब क्या होता है, मैं एक e-commerce store चला रहा हूँ, e-commerce के अंदर लोग खरीदते हैं, और अपनी email एड़ी भरते हैं, अब कि segmentation करी है, इसका बहुत बड़ा फायदा है, मैं आपको समझाने की कोजिश करता हूँ, net new को जब यह mail भेजे के chances यह है, कि वो 70-80% spam में जाएगा, क्योंकि उसने हमको दिया नहीं है, अगर हमने मेहनत करके, कुछ भी करके हमने उसको डन से land कर दिया, और उस बंदे को हम प हम कर रहे है, हमारे को loss हो रहा है, अब अगली चीज है acquired, यहाँ पर हमने सामने मले से भरवाया है, पर भाई बहुत बार ऐसा होता है, हम कहीं साइट की ओपर अपना email ID भर देते हैं, अब हमको याद नहीं होता हमने भर आया, फिर नहीं करा, तो हमको क्या करना है, हमको उन आपने इस संडे को ये लिया था, अब हमने दो प्रोड़क्स निकाले है, इस चाइब के, क्यो न आप ये ले लो, Amazon के अंदर क्या होता है, अपने एक प्रोड़क्स लिया था, अब उसके अब customer बन चुके हो, अब आपने कोई नई चीज लिए, उसको card के अंदर add किया, भ अगर कोई net new है, तो भाई उसको हफते से ज़्यादा एक mail बेजने की ज़रत नहीं है, अगर कोई हमारा acquired है, तो उसको कितना बेज सकते हैं, दो mail बेज देगे, कोई retain हो गया है, तो उसको कितना बेज देगे, तील mail बेज देगे, इस से ज़्यादा mail नहीं बेजने, बहु तो कि जो मैं CPC की campaign चलाने वाला हूँ, महाँ पर मेंको एक click का 40 रुपर बेख करना है, यहाँ पर भाई मेंको एक पैसा पेख करना है, तो यही better option है. यहाँ पर क्या होता है, अगर आप एक बंदे को बार-बार-बार-बार mail देखते हो, वो बंदा पर्शान हो जाता है, वो spam में डाल देथा आपको. अंसब्सक्राइब कर देता है, सबसे बुरी चीज़ा अंसब्सक्राइब करना. mail को ऐसा मत लेकी चलना, फिरी की चीज़े, सस्ती चीज़े तो भेज़ दो. सामने वाल आपका mail खोलेगा, नहीं खोलेगा, उसके बाद भी time है ना, वो अपने time के साब से खोलेगा. अब बात करते हैं हम chain के बारे में, किस तरीके से हम mail बेजने वाले हैं. सबसे पहले तो भाई हमने welcome mail बेजना है, जिसने वे हमारे list को add किया, हमने उसको बोलना है welcome, thank you, अपने हमको अपना email ID दिया, यह सब किया, वो क्या किया. उसके अब हम क्या कर सकते हैं, हम personal mail बेज सकते हैं, कि हमने आपके लिए चीज tailor करके रखी है, आप जो भी client को use करोगे, जैसे यह mailchimp के बारे में बात कर रहा था मैं आपसे, तो अगर आप mailchimp को use करते हैं, वहाँ पे आप डाल सकते हो, जब भी आप किसी को mail बेज़े हो, personified हो सकता है. हाई साहिल, अभी आपने हमारी email list को join किया था, specially हमने आपके लिए एक नया offer निकाला है, यह coupon है, आपको specially 10% का discount मिलेगा, यह सिर्फ आपके लिए है, अब यहाँ पर वन्दा आपसे जूरने लग जाता है, personal touch हाना चुरू जाता है, अब क्या करेंगे हम, तीसरा mail बेज़ेगे, यह, मैं यह नहीं कह रहा है, आपको हर 5 minute के बाद में mail बेज़ेगे, तोर तोर टाइम के बाद बेज़ेगे, welcome तो जब उसने हमारा भरा, उसके 6 गंटे के अंदर बेज़ दिया, उसके बाद हमने जो दूसरा mail बेज रहे हैं, personal वाला, वो हमने 2 दिन के अंदर बेज़ दिया, अब आती है तीसरी बारी, तीसरी बारी के अंदर हम क्या करेगे, get started या कुछ भी रखिए, मैंने कुछ cart के अंदर add कर रखा है, हम उसका notification दे सकते है, या फिर हमको पता लग चुका है, सामने वाले हमारे email खोल रखा है, coupon रखा है, पर उसने coupon को apply नहीं किया, तो हम उसको बेश सकते हैं, कि आपका जो coupon है, वो दो दिन के अंदर expire होने वाला है, जल्दी से इसको use कर लो, रहीं rail गाड़ी छूटना जाए, कुछ भी लिख देना, बीच में अगर हम चाहे, अगर हमारे पस कोई ऐसा product है, जैसे मैं digital marketing course चला रहा हूँ, मुझे उसके बारे में सामने वाले को बताना है, तो welcome mail के अंदर मैंने add कर वा लिया, दूसरे के अंदर मैंने बता दिया, कि मैंने specially आपके लिए course बनाया है, तीसरे के अंदर मैंने बता दिया, कि आप किस तरीके से SEO कर सकते हो, किस तरीके से, basically जो हमने YouTube पे free के lecture चला रहा है, मैंने उसको promote कर दिया, चौते के अंदर मैंने क्या किया, मैंने कोई newsletter निकाल दिया, मैंने कोई blog निकाल दिया, कि आप SEO कैसे कर सकते हो, basically business के साब से chain की जो length है, वो change हो सकती है, जो आपको बता रहा हूँ, वो एक basic chain है, वीच में आप चाहो तो उन चीज़ों को बढ़ा सकते हो, welcome maker रहेगा, personal के अंदर आप 3-4 level बढ़ा सकते हो, उसके बाप 3-4 level बढ़ा सकते हो, और final वो add to card वाली जो strategy है, वो final conversion के time पर आप यूज कर सकते हो, और एक चीज़ का ध्यान रखना भाई, जो आप mail भेज रहे हो, वो चीज़ हर जगा पर available नहीं होनी चाहिए, मैंने अगर आपको अगर discount coupon offer किया है, तो वो सिर्फ उन लोगों को मिलेगा, जोने ने हमारी email list को subscribe कर रखा है, जोने ने नहीं किया, उनको नहीं मिलेगा, अब यह नहीं है, कि मैंने एक coupon आपकी email से देखा, मैं अपनी किसी और website के ओपर land किया, वहाँ देखा, यही coupon से उनका से लगा होगा है, अभी जो मेरे पास mail आया था, कि अभी हमारे पास कोई नया offer आएगा, तो आपको एक हफ़ते पहले notification आजाएगा, अगर हमारी कोई demo class उने वाली होगी, तो आपको एक हफ़ते पहले notification आजाएगा, अगर कोई tools हैं हमारे पास, हमारे पास यह फलाना फलाना free के tools है, अगर आपको use करना है तो आप इस पे click करके आप download कर सकते हैं और एक और चीज बताता हूँ मैं आपको आप क्या कर सकते हो एक mail बेज़ सकते हो उसके अंदर कह सकते हो कि आपने हमारे form भरा हम आपके बारे में कुछ और दानना चाहते है हम आपको आपके बारे में कुछ हमको बताईए हमको basically data लेना है मिरा आपको पिछली वज़े एमेल लेस जी थी उसके आप से पूछा था आपका profession क्या है student हो business man हो professional हो क्या हो वैसे ही आप details ले सकते हो ताकि आप उनको categorize कर पाओ और उससाब से tailor made mails बेच पाओ क्युज मơ प्याज कर दापका